भूपाल में इस्मार्ट शीटी के विरोध में भाश्पा का धर्णा साथ ही राजदानी के जवार जोग पर दिया जारा है धर्णा पूर्वन्ति उमर्शंकर गुपता और भाश्पा पार्सल जगदी चादव के नेत्वत में दिया जारा है धर्णा वही दुकांदारों को विश्थापित करने और रहे वाश्पा को भी विश्थापित करने की मांगी गई विश्थापन करने के बाद ही क्या जाए इसमार्ट शीटी का काम तत्था कांग्रेस सरकार के खिलाब की जा रही है जमकर नारेवाजी बूपाल से निरजवेश्व करम की डिपोर देखे अर्थिय जंता पार्टी की सरकार पे सवेश्थ अनेज बिकास योजना है हमने इस प्रदेश को इलाइए यह बार्तिय जंता पार्टी ने कभी बोतों की राटीती नहीं कि अनीदा की उनलती को समार्ट सिटी को लेकर दांग्रेश के ध्रवर्त समे की जा रही स्मार्ट सिटी का सकंग ने नारी की तरह के सथी कई मारती हैं हाँ मैं कहे रहा हूं हाँ claim for लाद्य पर्देश में सरकें भारती अंता पार्टी ने की यह उत्पादन में नंबर एक भारती अंता पार्टी ने किया लेकिन स्मार्ट सिटी जो हमने सुविकार की थी आपने उसका पूरा स्वर्वी अपने स्वार्थ के कारण पदल की स्मार्ट सिटी जब हमने अनेक साथ ही जानते हैं, इसके पहले अधिकारियों ने जो प्रस्ता स्मार्ट श्रिटी का दिया था, उसका मैंने स्वयम मंत्री होते हुए बिरोध सार्दिनी ग्रूप से किया था, कि जन हित को ध्यान में रखते हुए सहर का विकास किया जाएगा, और उसमें अनेक संसोद हमने किये थे, प्रमुक्रूप से हमने तेह किया था, आप जानते हैं कि इस एरिये में उनर घरत्वी कारण के कारण, और सास के अवाज जड़जर होने के कारण, पहले ही काफी आवाज तोड़े जा चुके थे, इसी छेतर को हमने स्मार्ट सिटी के लिए चुना था, और उसमें कुछ बंदी से लगाई थी, नमबर एक, कोई भी प्राइवेट जो जगए है, उसको हाथ नहीं लगाए जाएगा, नमबर दो, कोई भी धार मिकिस्तान, मंदिर, मस्जिद, गुरु दोरा, जिसको हाथ नहीं लगाए जाएगा, सरकार के दोरा आवंतित, किसी भी जगे को हाथ नहीं लगाए जाएगा, सरकारी क्वाटर जो टूट गए है, इसके अलाबा, पहले फेज के लिए जितना जरूरी है, उतने करणचारियों को दूसरा आवास देखकर, उतने ही आवास तोड़े जाएंगे, और स्मार्ट सिटी में सबसे पहले सरकारी करणचा लेकिन अब हम देख रहे हैं, तो शिवाजना में परिवर्तन करके, जब तय है कि अब करणचारियों के आवास यहां देकर ही खाली कराए जाएंगे, उनको धमकाया जाएंगे, इस प्रकार बरवर्ता पूरबक यहां के व्यापारियों को फेक दिया है, आज देड़ मेने हो गया है, रूके मर रहे हैं बच्चे उनके, वो युचित व्यवस्ता की किये गिना, उनकी कुई चिंता नहीं की जा रही है, बाणगंगा में हर करी निसान लगाये जा रही है, यह मेले रिष्टा हुसके मकानों में जबरन के निसान लगाएंगे जा रहे है, जन्ता को परेशान किया जा रहा है और इसलिए हमने लाके व्यापारी संग्रिफिन और बाके जनता अंदोलन कर रही है मेरे पास भी आये थे हमने काम इसमें राजनिती नहीं करना चाहते हैं लेकिन आप वो पानी हद से ऊपर चला गया है लोग परेशान हैं हम मुख्षी दन होने के जुक्षा नहीं बेट सकते जन्या जन्ता पर अन्याय और सोशन व्यापारियों का नहीं होने जा सकते दूसलिए सांके धर्मा दे रहे हैं लुकमंत्री जी से यह मांग करते हैं कि स्मार्ट सिटी के मूल सरूप को जन्ता के सामने रखा जाए और उसी के अनुसार जन्ता करने को त्यार नहीं है और इसलिए आज बड़ती जन्ता परटी ने हमने यह सांकेति घर्मा दिया है और आप सब के माध्यम से हम स्मार्ट सिटी के पत्सदर हैं लेकिन जन्ता को परिशान करने के लिए नहीं व्यापारियों को परिशान करने के लिए नहीं लोगों को धंकाने के लिए नहीं है और अगर कांग्रेश की सरकार ने इन कृतियों को बंद नहीं किया, ग्यापारियों को न्याए नहीं दिलाया, तो हम किसी भी सीमा तक जाकर इस लणाई को लणें.